आशा करता हूं आप सब बहुत अच्छे होंगे। मेरा नाम है सिद्धांत अग्निहोत्री, StudyIQ पर आपका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, आपको पता ही है कि रामायण जो है लॉकडाउन में दिखाई जा रही है, बहुत हिट है, होनी भी चाहिए। तो मैंने सोचा कि आपको रामायण के बारे में बता दूं, रामायण लिखी कैसे गई उसके बारे में बता दूं, लेकिन किस महर्षि ने लिखी उनके बारे में बता दूं। तो आज हम बात करेंगे maharishi Valmiki की। डाकू थे ये, फिर कैसे भगवान राम की भक्ति में डूब गए, आज हम इस चीज को समझेंगे। रामायण लिखी maharishi Valmiki ने, लाखों लाखों श्लोक लिख डाले संस्कृत में, ऑफ कोर्स लाखों लाखों श्लोक लिख डाले, बदल गए maharishi Valmiki, एक डाकू से महर्षि बन गए। कैसे? दिव्य दृष्टि खुल गई, तीनों लोकों में इनका नाम हो गया, चारों युगों में इनका नाम बोला जाएगा। कैसे हुआ ये आज हम देखेंगे। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। सिड अंडरस्कोर रिकनेक्ट मेरा फेसबुक पेज है, सिद्धांत अग्निहोत्री के नाम से मेरी फेसबुक प्रोफाइल है। दोनों ही जगह आप लेक्चर की पीडीएफ ले सकते हैं, सवाल भी पूछ सकते हैं। दोस्तों, गौरव सर ने कमाल की किताब लिखी है फेलियर टू ट्रायम्फ, आप StudyIQ के वेबसाइट से इसको प्री बुक कर सकते हैं। साथ ही साथ StudyIQ का ऐप आ गया है, मैंने बहुत सारे कोर्सेज कवर किए हैं, माइक्रो कोर्सेज अवेलेबल हैं, बैटल सीरीज मैंने कवर की है जो आप लोग बोलते रहते हैं कब कंप्लीट करेंगे सर, वर्ल्ड बैटल्स और इंडियन बैटल्स। दो कोर्सेज और हमने लॉन्च किए, एक तो UPSC IAS का स्मार्ट कोर्सेज हमने लॉन्च किया जो कि ईएमआई पे अवेलेबल है। इसमें Gaurav sir, Mahipal sir, Prashant sir ने अपने इनपुट्स दिए हैं, उनके लेक्चर्स हैं, साथ ही साथ कुछ आईएएस आईपीएस के भी इनपुट्स हैं, तो आप अवेल कर सकते हैं। और ईपीएफओ, ईपीएफओ का भी कोर्स हमने लॉन्च कर दिया जिसका exam अक्टूबर में होना है। ट्विटर पे आ गया हूं, ये रही मेरी आईडी। अब दोस्तों हम maharishi Valmiki की बात करते हैं। maharishi Valmiki की बात करें तो ये संस्कृत पोएट हैं, आपको पता ही है संस्कृत लिटरेचर में इनका बहुत बड़ा नाम है, ठीक है। एग्जैक्ट रामायण कब लिखी गई वो तो हम नहीं बता सकते, लेकिन ज्यादातर स्कॉलर्स का मानना है कि ये फिफ्थ सेंचुरी बीसी के अराउंड लिखी गई, ठीक है। और आदि काव्य है, फर्स्ट पोएट है ऐसा बोला जाता है valmiki के बारे में, आपको पता ही है। और फर्स्ट एपिक पोयम हमारे यहां रामायण है, ठीक है। चार लाख से ज्यादा वर्ड्स हैं, चौबीस हजार वर्सेस, कमाल दोस्तों, इतनी एपिक ये मैग्नम ऑपस वर्क valmiki ही कर सकते थे। लेकिन इनकी कहानी जो है ना कमाल की है। तो हम देखते हैं कि कहानी क्या है maharishi Valmiki की। देखिए दोस्तों, डेटा तो मैंने बहुत ही कम रखा है, है ना, जो पढ़ा है मैंने वो मैं आपको बता रहा हूं मुंह जबानी, ठीक है। अब देखिए maharishi Valmiki की बात करें तो इनका जो नाम है वो valmiki नहीं है, इनका नाम था रत्नाकर, और ये ऋषि नहीं थे, ये बाद में महर्षि बने। ये ऋषि प्रचेत के बेटे थे, रत्नाकर नाम था। तो ऋषि प्रचेता जो थे वो अपने बेटे से बहुत ज्यादा प्यार करते थे, उनका आश्रम चलता था, लोग आते थे, पढ़ते थे। एक बार क्या हुआ कि रत्नाकर जो हैं वो अपने दोस्तों के साथ जंगल में चले गए। दोस्तों के साथ जंगल में चले गए एडवेंचर करने, सोचा कि चलो मजा आएगी, वहां जंगल में खो गए। पहले रोड्स तो थी नहीं, सब जंगल ही जंगल था, पहाड़, नदियां, नेचर का आपको स्वरूप देखने को मिलता था, ठीक है। तो जंगल में रत्नाकर खो गए। अब बड़ी प्रॉब्लम, किधर जाए, कोई मिले ही ना। एक शिकारी आया, उन्होंने रत्नाकर को रोते हुए देखा। तो शिकारी ने पूछा, बेटा कहां से आए हो? पता ही नहीं रत्नाकर को, कुछ भी नहीं बता पाए, बस रोते रहे, लगातार रोते रहे। तो रत्नाकर को वो शिकारी अपने घर ले आया और रत्नाकर को अपने बेटे की तरह, अपनी पुत्र की तरह उस शिकारी ने पाला पोसा, इसको आगे बढ़ाया और बोला कि ये भी मेरी तरह शिकारी ही बनेगा बड़े होके। अब ऐसे रत्नाकर बड़े हो गए। खून तो ऋषि मुनि का ही है ना, खून तो ऋषि का ही है, बनना तो इनको, इनकी किस्मत, इनकी नियति, इनको महर्षि ही बनना है। लेकिन बन गए ये शिकारी संयोग से। उसके बाद दोस्तों रत्नाकर बहुत ज्यादा खुश, इनके माता पिता इनको बहुत ही ज्यादा प्यार करते थे, बड़े होके शिकार करने लगे, शादी करा दी इनकी, तीन पुत्रों को जन्म भी दे दिया। लेकिन धीमे धीमे हम देखते हैं शिकार कम होने लगा। अब जब शिकार कम होने लगा तो इनके पास प्रॉब्लम, घर चलाने के लिए तो आपको कुछ चाहिए। अब उस समय ऑर्गेनाइज्ड इकोनॉमी तो थी नहीं, तो ये क्या करते, जब इनको शिकार नहीं मिलता था तो एक बार इन्होंने एक इंसान को लूट लिया। अब एक इंसान को लूट लिया और उससे सब कुछ चुरा लिया, सब कुछ ले लिया। यह काम इनको बड़ा अच्छा लगा कि इसमें मुझे मेहनत भी कम करनी है और मैं अपने घर का पालन पोषण भी कर सकता हूं। तो ये क्या करने लगे, जो भी मिलता था, जो भी अमीर गरीब कोई भी मिलता था, अगर उसके पास कुछ वैल्यूएबल्स होता था तो वो रत्नाकर जो थे उनको मार के उनकी सारी चीजें ले लेते थे, डाका डालने लगे बाकायदा। लेकिन इनको परिवार को ये नहीं मालूम है, परिवार को इन बिल्कुल भी भनक नहीं है कि ये क्या कर रहे हैं। तो एक बार दोस्तों क्या हुआ, नारद मुनि, नारायण नारायण, नारद मुनि, कोई भी भटकता तो नारद मुनि के पास बहुत ताकत तो थी नहीं, ठीक है, जैसे विष्णु के दस अवतार, कोई ऐसा तो थी नहीं, था नहीं कि नारद मुनि धनुष बाण चला रहे हैं, दर्शन चक्र चला रहे हैं, ऐसी ताकत तो थी नहीं, गदे चला रहे हैं। नारद मुनि तो एक बहुत ही सिंपल से भगवान थे, लेकिन वो क्या करते थे, वो रास्ता दिखाते थे। कोई इंसान जब भटक जाता था तो नारद मुनि हमेशा रास्ता दिखाया करते थे कि यही सही रास्ता है बेटा, इसको पकड़ो।
तो यहां पे रत्नाकर रास्ता भटक गए, डाकू बन गए ये। नारद मुनि एक दिन इनसे मिले। नारद मुनि ने बोला कि बेटा क्या कर रहे हो, क्या करते हो? तो इन्होंने बोला कि मैं डाका डालता हूं। तो बोला कि क्यों करते हो ऐसा, क्यों करते हो, इतने अच्छे हो, दिल साफ है तुम्हारे, क्यों करते हो? तो उन्होंने बोला कि इसी से ही मैं अपना घर बार चलाता हूं, क्या करूं मैं। एक्चुअली हुआ क्या था कि नारद मुनि को भी ये लूटने जा रहे थे, रत्नाकर जो थे नारद मुनि को भी लूटने चले गए। तो नारद मुनि ने बोला कि बेटा मेरे पास तुमको क्या मिलेगा, मेरे पास कोई पैसे तो है नहीं, कोई खैर पैसे तो उस समय नहीं चलते थे, मेरे पास कोई आभूषण तो है नहीं, कोई खाना तो है नहीं, मेरे पास वीणा है, कृपाल है, वस्त्र है, क्या लूटोगे, लूट लो। तो यहां पे तेज इतना था नारायण, तो भैया नारद मुनि तो आपको पता ही है। तो नारद मुनि ने बोला, नारद मुनि ने ज्यादा उनसे वही बोला कि तुम्हारा दिल अच्छा है, ऐसा मत किया करो। तो उन्होंने बोला कि मैं क्या करूं, यही हूं मैं। तो नारद मुनि ने बोला ये तो गलत है, ये तो पाप है। तो यहां पे थोड़ी बहुत यहां पे डिस्कशन होती है। तो नारद मुनि ने बोला अच्छा एक काम करो, तुम्हारे परिवार को ये पता है तुम ये काम करते हो? तो रत्नाकर ने बोला नहीं, ये बात तो उनको नहीं पता है और मैं बताऊंगा भी नहीं, ठीक है। तो नारद मुनि ने बोला नहीं नहीं सॉरी, ये नहीं बोला, तो उन्होंने बताऊंगा नहीं, मतलब ये कहने का मतलब था कि काम करो। नारद मुनि ने बोला एक काम करो, तुम्हारे परिवार को तो ये बात पता नहीं है, तुम पाप कर रहे हो, तो एक काम करो, घर जाओ और घर में तुम्हारे जितने लोग हैं उनको भी इसका भागीदार बनाओ, तुम बताओ कि तुम शिकार नहीं करते हो, तुम लोगों को लूटते हो। तो यहां पे रत्नाकर ने बोला इसमें कौन सी बड़ी बात है, अगर वो मेरे सुख में मेरे दुख में भागीदार है तो मेरे पाप के भी भागीदार होंगे वो, मैं बताऊंगा बिल्कुल जाके। नारद मुनि ने बोला कि मैं यहीं पे ही वेट कर रहा हूं, तुम चाहो तो मुझे वृक्ष वृक्ष से बांध दो ताकि मैं भाग ना पाऊं, मैं यहीं पे ही वेट कर रहा हूं। तो उसके बाद रत्नाकर गए, घर में पूछा और घर में अपने पिताजी को बोला, पिताजी पिताजी मैं शिकार नहीं करता हूं, मैं लोगों को लूटता हूं। तो पिताजी मूड खराब हो गया, पिताजी का गुस्सा आ गया कि ऐसा कैसे करते हो तुम, यही मैंने तुमको यही सिखाया है, शिकार करना एक अलग बात है, लूटना एक अलग बात है। तो यहां पे बोला कि इसमें प्रॉब्लम क्या है, मैं ये सब आपके लिए करता हूं, अपने परिवार के लिए करता हूं, ठीक है, लेकिन पिताजी का कहना यह था कि तुम हमारे परिवार के लिए करते हो, दूसरे के परिवार को उजाड़ के, तो ये गलत है, इस पाप के भागीदार तुम खुद हो, कर्मों की सजा तुमको मिलेगी, हम तुम्हारे पाप के भागीदार नहीं बनेंगे। यहां पे रत्नाकर को बड़ा झटका पहुंचा कि मैं ये मेरे सुख में मेरे दुख में जो मैं चीजें लाता हूं उसमें भागीदार है, लेकिन मेरे पापों में भागीदार नहीं है। कितनी बड़ी सीख है, आप देख सकते हैं ना कितनी बड़ी। आज देखिए, आज जो हो रहा है आप इसको रिलेट करिए, है ना, कि एक इंसान बहुत ही करप्ट है। ये ये जो रामायण और ये सब जो स्टोरीज है ना, ये हमको सही रास्ता दिखाने के लिए है, ठीक है, कि आज एक इंसान इतना ज्यादा करप्ट है, करप्शन से वो अपने परिवार को कितना कुछ दूसरे के परिवार को उजाड़ के अपने परिवार को वो सारे सुख सुविधाएं दे रहा है, लेकिन असली में कर्म वो इतने बुरे कर रहा है कि उसके परिवार को भी उसका दंश झेलना पड़ेगा, अगर उसका परिवार को उसको ये सारी बातें मालूम है। तो यहां पे रत्नाकर के परिवार ने मना कर दिया कि हम इस पाप में भागीदारी नहीं करेंगे। उनकी पत्नी ने भी मना कर दिया, बच्चों ने भी मना कर दिया, माताजी पिताजी सबने मना कर दिया। वापस आए दौड़ते दौड़ते, रोते रोते, इमोशनल हो गए रत्नाकर और गिर गए नारद जी के पैरों में। उन्होंने बोला कि उन्होंने मना कर दिया, वो मेरे पाप के भागीदार नहीं है, मुझसे बहुत बड़ा पाप हो गया, मैं पापी हूं, मैं क्या करूं। Narad Muni again back to the work. Narad Muni ने बोला बिल्कुल टेंशन मत लो, मैं हूं ना, इसीलिए तो हम हैं यहां पे। ऐसा है, तपस्या करो, भगवान राम का जप करो। मंत्र दिया उन्होंने, लेकिन इतने ज्यादा पाप कर चुके थे, इतना डाका डाल चुके थे, अगर हम बात करें रत्नाकर की, कि वो मंत्र बोल ही नहीं पा रहे थे। होता है ऐसा, होता है, ये रियलिटी है, ये सब आज आप रिलेट करके देखिएगा, ये आज की स्टोरी है एकदम। कलयुग में ही हमारे शास्त्रों में लिखा है कि कलयुग कैसा होगा। भागवत गीता में, गरुड़ पुराण में, विष्णु पुराण में जो वर्णन किया है ना, एग्जैक्टली ऐसा ही हो रहा है आजकल, और अभी तो और बुरा वक्त आना बाकी है। तो यहां पे हुआ क्या कि नारद मुनि ने बोला कि तुम तपस्या करो, लेकिन जो मंत्र दिया वो बोल नहीं पा रहे थे रत्नाकर। तो नारद मुनि को एक आइडिया सूझा, उन्होंने कहा कि ठीक है, कोई बात नहीं, तुम राम तो नहीं बोल सकते, मरा मरा बोलो, ठीक है, मरा मरा बोलो, वो क्योंकि तुम्हारे पाप से ट्यून भी करेगा, मरा मरा बोलो। तो अब यहां पे वो बैठ गए पेड़ के नीचे, वृक्ष के नीचे, मरा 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 राम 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 बोलने लगे। तो जाहिर सी बात है, मरा राम एक ही बात है। वो लगातार जप करते गए, महीनों बीत गए, हफ्तों बीत गए, सालों बीत गए, तपस्या में वो लीन हो गए, भगवान राम में वो एकदम समा गए। खुश हो गए नारद मुनि। नारद मुनि बहुत ज्यादा खुश हो गए और इतनी ज्यादा तपस्या कर ली यहां पे रत्नाकर ने कि अलौकिक तेज उनमें आ गया, प्रकाश उनमें आ गया, उनकी दिव्य दृष्टि खुल गई, भगवान विष्णु स्वयं प्रसन्न हो गए। और फिर नारद मुनि आए। नारद मुनि ने बोला कि हम बहुत ज्यादा प्रसन्न हैं और अब से तुम्हारा नाम रत्नाकर नहीं, maharishi Valmiki. तीनों लोकों में तुम्हारी चर्चाएं होंगी और इस दुनिया में तुम्हारा नाम फैलेगा। तो ये सब हुआ इनके साथ कि तुम्हारा नया जन्म हुआ है अब से, और अब से तुम्हारा नाम valmiki, और यहां से रत्नाकर valmiki बन गए। लेकिन अभी तो कहानी शुरू हुई है, अभी भगवान राम का इसमें कोई एंगल नहीं आया है, भगवान राम की कहानी अभी इनको पता नहीं है, अभी तो खाली नाम जप रहे हैं ना। उसके बाद यहां पे जब इनको ज्ञान हुआ तो valmiki ने, ठीक है, आश्रम बनाया, गंगा नदी के पास अपना आश्रम बनाया। वहां पे महर्षि थे, लोग इनसे शिक्षा लेने आते थे, स्टूडेंट्स आते थे, इनसे सीखने आते थे। तो इनके जो प्री स्टूडेंट थे वो थे भारद्वाज। भारद्वाज, ऋषि भारद्वाज, नाम सुना होगा आपने, कभी हम इनकी भी बात करेंगे, इनकी भी टीचिंग्स की बात करेंगे। अब इसी दौरान दोस्तों maharishi valmiki के आश्रम में आए राम लक्ष्मण सीता। भगवान राम इनके आश्रम में आए और valmiki से मिले। maharishi valmiki तो उनको देख के उनके चरणों में गिर गए। उन्होंने बोला कि मैं आपसे ही मिलने, आपका मंत्र जप रहा हूं और आप स्वयं प्रभु, आप स्वयं मेरे सामने हैं, ये तो मतलब अनबिलीवेबल है। तो यहां पे भगवान राम भी बहुत ज्यादा खुश हुए। भगवान राम ने बोला कि हम यहां पे रहने की थोड़ी जगह ढूंढ रहे हैं, तो आप हमारी मदद करेंगे। तो सबसे पहले तो maharishi valmiki ने वो अंदर लेके आए, उनको खाना खिलाया, दूध फलाहार खिलाया। उसके बाद फिर मा, माता सीता को वो अपनी बेटी मानते थे कि सीता जो है वो मेरी बेटी की तरह है, ठीक है। और भगवान, अब आप सोच रहे होंगे कि राम लक्ष्मण सीता क्या कर रहे थे? अरे भैया वनवास मिला था ना, वचन प्राण जाए पर रघुकुल रीत सदा चली आई, प्राण जाए पर वचन न जाए। क्या बात है, है ना। तो भैया यहां पे तो वचन दे रखा था भगवान राम ने। भगवान राम जो है ना वो एडमिनिस्ट्रेशन का प्रतीक है। एडमिनिस्ट्रेशन कैसे किया जाता है, मैंने बताया था ना कि जिंदगी जीने के दो रास्ते होते हैं, भगवान कृष्ण और एक भगवान राम। तो भगवान राम जो है वो एडमिनिस्ट्रेशन, जस्टिस एडमिनिस्ट्रेशन कैसे किया जाता है। मर्यादा पुरुषोत्तम राम होना बहुत ज्यादा मुश्किल है, इतना आसान नहीं है। राम का रास्ता ये आप आपको बहुत ढोंगी दिख जाएंगे, भगवान राम के बड़े भक्त और इधर उधर से नारे लगा रहे, लेकिन अगर आप इनसे पूछेंगे कि भगवान राम को डिफाइन करो, डिफाइन भी नहीं कर पाएंगे, क्योंकि भगवान राम एक ऐसे क्षत्रिय हैं, एक ऐसे योद्धा हैं जो हमेशा अहिंसा का रास्ता अपनाते हैं। वो तो पीस चाहते हैं पूरी दुनिया में, वो चाहते ही नहीं कि युद्ध हो, है ना। तो भगवान राम की बात करें, भगवान राम पे हम किसी और दिन बात करेंगे, ठीक है। फिलहाल हम maharishi valmiki की बात करते हैं। तो भगवान राम ने पूछा, तो maharishi valmiki ने बोला कि महाराज बगल में ही चित्रकूट पर्वत है, तो आप वहां पे जाइए, वहां पे जाइए और वहां पे आप स्थान ले सकते हैं, वहां पे आप, वो बहुत ही अच्छा है रहने लायक, तो आपकी सारी जरूरतें वहां पे पूरी हो जाएंगी। तो उसके बाद भगवान राम ने बोला कि हाँ ये बिल्कुल सही रहेगा। तो इसीलिए चित्रकूट में देखिए वनवास जो हुआ, आपको पता ही है कि वनवास एमपी, इधर यूपी से शुरू हुआ, फिर एमपी हो गया, इधर महाराष्ट्र हो गया, और ये पूरा कवर करते करते साउथ तक गए, है ना। तो ये पूरा वनवास था, ठीक है, जो तेरह साल का वनवास यहां पे झेला भगवान राम ने, ठीक है, चौदह साल का, सॉरी तेरह साल बोल दिया, चौदह साल का वनवास जो उन्होंने झेला, उनको मिला था, क्या करें, क्या कई के कारण, मंथरा के कारण इनफैक्ट, ठीक है, हम ramayan डिस्कस नहीं करते हैं। तो अब दोस्तों maharishi valmiki जो है उन्होंने अलविदा कह दिया, बाय बाय कह दिया, गुड बाय। लेकिन वो इतना ज्यादा तेज इतना था भगवान राम है, भैया वो तो भगवान है, कि maharishi valmiki को एक बात बार बार सता रही थी कि इनकी स्टोरी क्या है। तो नारद मुनि आए, फिर से नारद मुनि आए और नारद मुनि से पूछा कि मैं चाहता हूं कि आप इनकी स्टोरी बनाए, बताएं।
एक्चुअली कहानी ये थी कि जब भगवान राम से मिले maharishi Valmiki तो नारद मुनि से उन्होंने पूछा कि मैं आपसे जानना चाहता हूं कि दुनिया में सबसे पवित्र कौन है, सबसे मधुर वाणी किसकी है, हमेशा सत्य बोलता है, हमेशा सही बताता है, सबका हित चाहता है, सबको प्रेम करने वाला, देवलोकों में देवलोकों को जो कंट्रोल करता है वो कौन है, इस दुनिया का जो उद्धार करेगा वो कौन है, पृथ्वी में सबसे महान कौन है। तो नारद मुनि ने बोला ऐसा एक ही इंसान है, सॉरी इंसान नहीं, ऐसा एक ही है, वो है भगवान राम, श्री रामचंद्र। हो गया। श्री रामचंद्र के बारे में जब उन्होंने बनाया, बताया तो maharishi Valmiki ने बोला कि मैं चाहता हूं कि आप इनकी कथा सुनाएं, मुझे पूरी स्टोरी बताएं। तब नारद मुनि ने पूरी स्टोरी भगवान राम की कि कैसे उनका जन्म हुआ, उसके बाद दशरथ से उनका कैसे क्या रिलेशन था, उसके बाद कैसे उनको वनवास हुआ, सीता जी से कैसे मिले, वो सब उन्होंने बताया। valmiki की अगेन दृश्य, दिव्य दृष्टि खुल गई और उन्होंने पूरी रामायण लिख डाली। लाख से ज्यादा श्लोक उन्होंने लिख डाले भगवान राम के लिए। और यहां से रामायण की इस रचना शुरू होती है। और सबसे बड़ा काव्य है, मतलब पहला हमारा फर्स्ट एपिक पोयम है। जैसे इधर इलियाड एंड ओडिसी है ना, ग्रीक में अगर ग्रीक कल्चर की बात करें तो वहां पे इलियाड एंड ओडिसी, होमर की बायोग्राफी मैंने रिव्यू किया, इलियाड एंड ओडिसी भी मैंने बताया उसमें क्या स्टोरी है, आप देखिएगा, सिटी ऑफ ट्रॉय पूरा, ठीक है। तो यहां पे हमारे यहां रामायण है, एपिक पोयम, महाकाव्य, आदि काव्य। The first poet was Maharishi Valmiki, ठीक है। तो रामायण की रचना यहां से हुई। अब आपको समझ में आया? तो यह चीज है। अब उसके बाद कहानी और बढ़ती है आगे। यहां पे दोस्तों क्या हुआ कि जब भगवान राम ने रावण को मारा और राम और सीता साथ में आ गए, लेकिन यहां पे अब आपको पता ही है कि सीता को अपने आचरण की, अपने चरित्र की परीक्षा देनी पड़ी, ठीक है। अब जब ऐसा हुआ तो भगवान राम ने सीता को देश निकाला कर दिया। तो लक्ष्मण जो है वो बहुत ही ज्यादा इमोशनल मूवमेंट है दोस्तों, एक ऐसा अध्याय जो बहुत ही हम बिल्कुल भी नहीं चाहते ऐसा हो कि मां सीता को अग्नि परीक्षा देनी पड़े। तो यहां पे प्रजा जो है वो भगवान राम से अब जवाब मांगने लगी। अब जैसा कि मैंने बताया, अक्सर लोग भगवान राम को बहुत ही गलत, कुछ लोग हैं जो उनको बहुत ही गलत उसमें देखते हैं, ठीक है। देखिए भगवान राम, जैसा कि मैंने बताया कि it's all about administration. Ramayan हमको यह सिखाती है कि अगर आप एडमिनिस्ट्रेशन में जा रहे हैं, आइडियल सिचुएशन यह है कि आपको अपने पर्सनल रिलेशंस भी सैक्रिफाइस करने पड़ेंगे। राजा का हित प्रजा के हित में है, ये चाणक्य ने बात बोली थी और ये सही है।
प्रजा के लिए आपको सही एडमिनिस्ट्रेशन करना पड़ेगा, इसमें आपको अपने पर्सनल रिलेशंस भी सैक्रिफाइस करने पड़ेंगे। तो भगवान राम ने दिल की पे पत्थर रख के माता सीता को देश निकाला किया। तो लक्ष्मण ने माता सीता को valmiki के आश्रम ही छोड़ा था। valmiki जो थे, maharishi valmiki जो थे, वो मां सीता को अपनी बेटी मानते थे, ठीक है। और जब मां सीता को यह पता चला तो बहुत ज्यादा वो दुख हुए, और उस समय मां सीता मां जो थी वो गर्भवती भी थी। अब उसके बाद maharishi valmiki के आश्रम में ही दो बच्चों लव और कुश को जन्म दिया। लव और कुश का जन्म हुआ maharishi valmiki के आश्रम में। maharishi valmiki ने ही खुद उनको शिक्षा दी, उनको पढ़ाया, उनको आगे बढ़ाया। आठ साल तक ऐसे ही चला। और उसके बाद फिर भगवान राम, भगवान राम के सामने जब लव कुश आए तो आपको फिर वो पूरा पता ही है, उसको मैं पूरा इवेंट नहीं रिपीट करूंगा कि किस तरीके से जब भगवान राम को पता चला कि लव कुश हमारे बेटे हैं, मेरे बेटे हैं, और मां सीता से मिलने की वो जिद करने लगे। फिर मां सीता वापस आई, सीता अयोध्या में आई। अब जब सीता अयोध्या में आई और भगवान राम ने सीता को देखा तो बस अश्रु की धारा बहने लगी। इतने दिनों से वो नहीं मिले थे, और मां सीता भी बहुत ज्यादा इमोशनल मोमेंट। तो फिर जब माता सीता और भगवान राम मिलते हैं तो अगेन प्रजा को तो यहां पे प्रूफ चाहिए। तो प्रजा भगवान राम से ये बोलती है कि नहीं नहीं, आप माता सीता, उन्होंने अपने आचरण का प्रूफ नहीं दिया। तो भगवान राम ये रिक्वेस्ट कर, कर देते हैं कि अग्नि परीक्षा तो सीता तुमको देनी ही पड़ेगी। तो बस सीता जी का यहाँ पे जो मां सीता है वो बहुत गुस्सा हो जाती है और बोलती है कि अगर मैं सही हूं, अगर मैं पवित्र हूं, मेरी पवित्रता की यहाँ पे हर कोई प्रूफ मांग रहा है, हर कोई सबूत मांग रहा है, तो उन्होंने धरती मां से आग्रह किया कि अगर मैं पवित्र हूं तो मुझे अपने गर्भ में समा लो। बस धरती मां मां सीता को अपने गर्भ में समा लेती है, वो धरती मां में समा जाती है माता सीता। अब जब बाद में भगवान राम को बहुत ज्यादा दुख होता है, अंदर से बहुत ही ज्यादा ग्लानि होती है, लेकिन वही चीज है, एडमिनिस्ट्रेशन आपको प्रॉपर एडमिनिस्ट्रेशन आपको करना पड़ेगा। फिर उसके बाद भगवान राम का भी वक्त जो है वो पूरा ही हो गया था। भगवान राम ने लोगों का उद्धार किया था, टीचिंग्स बता ही दी थी। अब उनका भी समय आ गया था कि वो वैकुंठ चले जाए, ठीक है ना। तो ये थी maharishi valmiki जो थे वो लव कुश के साथ तो नहीं रहे। भगवान राम ने ये रिक्वेस्ट किया था कि हम, मैं चाहूंगा कि आप हमारे पुत्रों के साथ रहो, तो maharishi valmiki ने एट अ टाइम तो उसको एक्सेप्ट नहीं किया, लेकिन उन्होंने बोला कि जब भी लव कुश को मेरी जरूरत पड़ेगी तो मैं आऊंगा। तो ये कहानी थी दोस्तों, ठीक है, maharishi valmiki की। अब ramayan तो आपको पता ही है, अगर आप, अगर ramayan आप देखना चाहते हैं तो रामानंद सागर की तो बेस्ट है, लेकिन एक एनिमेटेड ramayan है, ठीक है, आपने देखा ही होगा कार्टून नेटवर्क पे उसको हर दिवाली पे दिखाया जाता है, वो बहुत ही बेहतरीन, उसके भजन बहुत ही अच्छे हैं, तो आप जरूर देखिएगा। I hope आपको लेक्चर पसंद आया होगा। खुश रहिए, पढ़ते रहिए। This is Siddhant Agnihotri signing off.